कई बार व्यक्ति को क्या लगता है कि किसी ने उसके ऊपर काला जादू कर दिया है, कोई टोना टोटका कर दिया है, तो क्या ये सब सच होता है? तो बिल्कुल। देखिए, अगर सकारात्मक ऊर्जा है इस धरती पर तो उसके साथ साथ नकारात्मकता भी है, नकारात्मक ऊर्जा भी है। चारों वेदों में से एक वेद अर्थवेद सिर्फ सकारात्मक और नकारात्मक चीज़ों के लिए ऊर्जाओं के इस्तेमाल को ही समर्पित है। वैसे तो किसी पर काला जादू करना उस व्यक्ति के जीवन को भी समाप्त कर सकता है, परंतु यदि हम इस काले जादू को अपने ऊपर ज़्यादा हावी होने देते हैं तो यह हमें पागल भी बना सकता है। अगर मैं बोलूँ कि मुझे आपके दिमाग को पागल करना है तो मुझे आप पर कोई काला जादू असली में करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर मैं सुबह के समय आपके घर के आगे थोड़ा सा खून और खोपड़ी ही रख दूं तो उसको देखने के बाद भी आप बीमार हो जाएंगे। वैसे लगातार चाहे आपकी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ गलत उबड़ खाबड़ ही चल रहा हो, लेकिन इन चीज़ों को देखने के बाद, ये खोपड़ी और खून को देखने के बाद आपको अपना शक पूरा हो जाएगा कि किसी ने मुझ मेरे ऊपर काला जादू कर रखा है। कारोबार चाहे पहले से ही आपका ठप हो, लेकिन इसे देखने के बाद आपको लगेगा कि किसी ने मेरे ऊपर काला जादू किया है, जिसके कारण मेरा कारोबार ठप होने लगा, सब कुछ नकारात्मक होने लगेगा, क्योंकि एक तरफ ये डर आपको कहीं ना कहीं जकड़ लेगा। तो सबसे पहले यह काला जादू हमारे दिमाग पर, हमारे मस्तिष्क पर असर डालता है। वैसे तो तंत्र मंत्र काला जादू का चलन सदियों से चलता आ रहा है। अक्सर इसके सदुपयोग से ज़्यादा दुरुपयोग की ही बात सामने आती है। अमूमन काला जादू या तंत्र टोटके का प्रयोग अपने दुश्मन पर विजय पाने के लिए किया जाता है। साथ ही किसी को अपने वश में करने के लिए तंत्र मंत्र का सहारा लिया जाता है। अब यदि किसी पर काला जादू या टोने टोटके तंत्र मंत्र किया हो या नहीं, तो इसे कुछ संकेतों के द्वारा मालूम किया जा सकता है। एक शास्त्र है जिसका नाम है शकुन शास्त्र। शकुन शास्त्र में इन संकेतों के बारे में विस्तार से बताया गया है। तो पहला ये, जिस व्यक्ति के ऊपर किसी ने टोने टोटके या तंत्र मंत्र काला जादू किया हो तो उस व्यक्ति का स्वयं पर काबू नहीं रह पाता। ऐसा व्यक्ति अजीब सी हरकतें करने लगता है, उसे खुद ही नहीं पता होता कि उसके साथ आखिर ये सब हो क्या रहा है। दूसरा ये, जब कोई व्यक्ति बिना कारण से ही अचानक से बीमार रहने लगे तो समझिए उस व्यक्ति पर काले जादू का असर हो सकता है, क्योंकि पहले तो वो इंसान हष्ट पुष्ट था, स्वस्थ था, उसे कोई भी बीमारी छू भी नहीं सकती थी, लेकिन वह व्यक्ति अचानक से ही ऐसा बीमार हुआ कि उसकी बीमारी का इलाज मिलना भी संभव नहीं हो पा रहा। तो इसका मतलब किसी ने उसके ऊपर काला जादू किया हुआ है। तीसरा ये, यदि आप हर बार घर पर तुलसी का पौधा लगाते हैं, दूसरों के घर में यह पौधा बहुत ही खिला खिला है, लेकिन आपके घर में हर बार यह पौधा सूखने लगता है या घर के आंगन में कोई मृत पक्षी आकर गिर जाते हैं, तो यह अशुभ माना जाता है। इसे भी काले जादू का संकेत माना जाता है। चौथा ये, जब किसी व्यक्ति के स्वभाव में अचानक से ही अलग सा कुछ परिवर्तन आ जाए, हर कार्य में वह खुद को सही बताने लगे, क्योंकि पहले तो वो इंसान सही था, सबकी बातें सुनता था, सबकी राय लेकर आगे बढ़ता था, कार्य करता था, लेकिन अचानक से ही उसमें ऐसा परिवर्तन आया कि अब वह किसी भी व्यक्ति की बातें सुनना पसंद नहीं करता या किसी की भी राय को ठुकरा देता है, तो इसे भी हम कुछ टोने टोटके का संकेत मान सकते हैं। पांचवा ये, यदि आप नौकरी या बिजनेस कर रहे हैं, उसमें आपका हमेशा ही मन अच्छे से लगा रहता है, आप हंसी खुशी उन कार्यों को करते हैं, लेकिन अचानक से ही नौकरी या बिजनेस में आपका मन लगना बंद हो जाता है। सभी कोशिशें करते हैं लेकिन वो नाकाम हो जाती है, विफलता पर विफलता मिलती रहती है, तो यह भी काले जादू का संकेत माना जाता है। ये सब ऐसा इसलिए होता है जब कोई व्यक्ति आपकी तरक्की को देखकर खुश ना हो। अगला ये, काले जादू के असर से व्यक्ति को अकेलापन अच्छा लगने लगता है और साथ ही साथ उसके नाखूना का रंग भी काला होने लगता है। अकेलेपन से वो तात्पर्य नहीं है जो आज की जनरेशन भी फील करती है कि हमें अकेले रहना है, हमें अंधेरे में बैठना है। ये चीज़ और वो चीज़, इन दोनों में काफ़ी अंतर है। अगला, अक्सर रात को व्यक्ति को जब भयानक सपने आने लगे, सपनों में वह कुछ ना कुछ अजीब सा देखता है, अजीब सा आभास करता है जो पहले उसने कभी ना किया हो, तो यह भी काले जादू का संकेत माना जाता है। तो दोस्तों, ये तो थे काले जादू से संबंधित कुछ ऐसे संकेत जिसके द्वारा आप यह जान सकते हैं कि किसी ने आपके ऊपर टोना टोटका काला जादू तंत्र मंत्र किया है या नहीं। हमारी अगली आने वाली वीडियो में हम आपको इन सब से बाहर निकलने, काले जादू को कैसे हराएं, अपने ऊपर लगे टोने टोटकों को कैसे दूर करें, से संबंधित जानकारी प्राप्त करेंगे। हमारे साथ जुड़े रहे हैं और आने वाली वीडियो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसी के साथ फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय श्री जगन्नाथ।